तो मुझे पीचे से आवाज आया, वो लड़की चला रही थी, वो पहिता लेकि उसके पीचे भाग रहा था, तो मुझे वो सहन नहीं हुआ, मैं पीचे से बैग मेरा फेग दिया वहाँ पे, और पीचे से उसके पीचे भागा, वो भाग रही थी, बचाओ, बचाओ, बड़ा से विपन लेके उसके पीछे आ रहा था भाग रहा था मार रहा था उसको दुकान वालोंने शिटर नीचे लिया अंदर नहीं लिया उसको तो मुझे वो सहन नहीं हुआ, मैं पीछे से बैग मेरा फेग दिया वहाँ पे और पीछे उसके पीछे भागा और पीछे से उसको पकड़ा मुझे मालूम नहीं था वो क्या होने वाला है आगे, मैं कंसिडर करके चला कि एक वार मेरे उपर भी हो जाएगा, लेकिन मैं वो जहल सकता हूँ, मैं उतना कैपबल हूँ, मैंने वसी समय डिसिजन किया और एक पड़ा तो लेंगे, लेकिन वो उस लड़क्यों को उसको पकड़ने के बाद बहुत लोग आए, जो देख रहे थे ना पहले, उसको मारते समय, मार डॉलो इसको, मार डॉलो इसको, मैंने बोला, आपको उसको मारने का अधिकर नहीं है लोग कुंडिया उसके सर में डाल रहे थे, पत्थर डाल रहे थे, जो हाथ में बिलेगा, उससे वो मार रहे थे, तो मेरी ये लेप्ट साइड की हाथ और पाउं सुझन आई थी दो दिन, कि वो लड़के का मैंने मार खाया बाद में वहाँ पे गया तो वहाँ पुलिस भी नहीं थे, पंदरा बीस मिनट वहाँ पे पुलिस नहीं आई तो लोग बोल रहे कि इसको पुलिस टेशन के साथ जला डालो मेरे रूम पे जाके मैं रो रहा था कि अगर तीन-चार सेकंड मैं लेट हो जाता ना तो लड़के मर जाती उसके डाड़ी और वो लड़के मुझे मिलने आई थी तो मुझे बहुत बढ़िया लगा कि वो ठैंक पुल थे मेरे लिए तो वहां पर मुझे मैसिज आये लोगों की कि ओ लड़की किस जातकी थी ओ लड़का किस जातका था तो मुझे बहुत गुस्ता आया था कि महीने उस लड़की का या लड़की का जात कुछ के मदद करने के लिए जाना था ये बहुत misunderstanding है कि बहुत तकलिफ होती है कोई कुछ भी परिशन ने करता सिर्फ एक बार पुलिस टेशन में बुलाया वहां पे हमारा स्टेट्मेंट लिया बाद में उन्होंने भी हमारा मिन्स एप्रिसेड ही किया